नमस्कार, आप देख रहे हैं चैनल ज्ञान री बातां। मैं सविता। आज इस वीडियो में हम संयुक्त राष्ट्र संघ और भारत पर निबंध देखेंगे। शुरू करने से पहले आपके अपने चैनल ज्ञान री बातां को सब्सक्राइब करें व लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। तो आइए शुरू करते हैं। आज का युग अंतर्राष्ट्रवाद का है। संयुक्त राष्ट्र संघ जैसी संस्थाओं के अभाव में विश्व की कल्पना नहीं की जा सकती। चाहे विश्व का कोई भी कितना भी समृद्ध देश क्यों न हो, उसे संयुक्त राष्ट्र संघ के आदेशों का पालन करना ही है। भारत सदा से ही शांति के मार्ग पर चलने वाला देश रहा है। अपनी समस्याओं के निराकरण के लिए भारत ने शांति का रास्ता अपनाया है। अतः भारत की संयुक्त राष्ट्र संघ जैसी संस्थाओं में पूर्ण आस्था है। भारत विश्व शांति की स्थापना में सदा योगदान करता आया है। भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का आरंभ से ही सदस्य रहा है तथा उसके कार्यों में सक्रिय रूप से भाग लेता है। भारत ने स्वतंत्र राष्ट्र न होने पर भी संयुक्त राष्ट्र के घोषणा पत्र पर दो कारणों से हस्ताक्षर किए थे। दूसरे राष्ट्रों के सैनिकों के साथ भारत के सैनिक द्वितीय महायुद्ध में लड़ रहे थे, अतः भारत युद्ध के विनाश को जानता था। भारत के नेता विश्व में शांति बनाए रखने के लिए हमेशा कोशिश करते थे। संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत का विशिष्ट स्थान है। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रबल समर्थक थे। उन्होंने कहा भी था, संयुक्त राष्ट्र संघ के बिना आज की दुनिया जीवित रह सकती है, मैं सोच भी नहीं सकता। उन्होंने स्वतंत्र वैदेशिक नीति तथा पंचशील के सिद्धांत का अनुसरण करते हुए संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा शांति लाने का प्रयास किया था। संयुक्त राष्ट्र संघ को भारत का योगदान। संयुक्त राष्ट्र संघ को अधिक शक्तिशाली तथा सुदृढ़ बनाने के लिए भारत सदैव प्रयत्नशील रहा है। इस संबंध में भारत ने अनेक कदम उठाए हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ को व्यापक बनाना। भारत की नीति है कि विश्व के सभी राष्ट्रों को संघ का सदस्य होने का अवसर दिया जाए। साम्यवादी चीन को संघ में स्थान दिलाने के लिए भारत ने सक्रिय भूमिका निभाई। झगड़ों को शांतिपूर्ण ढंग से निपटाना। भारत की यह स्पष्ट नीति रही है कि आपसी झगड़ों को शांतिपूर्ण ढंग से सुलझाया जाए ताकि विश्व शांति को कोई खतरा पैदा न हो। कश्मीर समस्या का निराकरण करने का भार संयुक्त राष्ट्र संघ को सौंपना इस बात का सूचक है कि भारत को संयुक्त राष्ट्र संघ की शक्ति पर विश्वास है। शांति के लिए ही भारत ने पाकिस्तान से युद्ध में युद्ध विराम का प्रस्ताव स्वीकार किया था। भारत द्वारा संयुक्त राष्ट्र संघ की सहायता। संयुक्त राष्ट्र संघ ने संसार में शांति बनाए रखने के लिए जब जब सैनिकों की मांग की, भारत ने उसे पूरा किया। कोरिया और कांगो में शांति स्थापना के लिए भारत ने अपने जवानों को संयुक्त राष्ट्र संघ की शांति सेना में भेजा था। दूसरे सदस्यों की तरह भारत भी संयुक्त राष्ट्र संघ के खर्च में सहायता देता है। भारत में संयुक्त राष्ट्र की अनेक संस्थाओं, शैक्षणिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक इत्यादि केंद्र स्थापित हैं और भारत उनके संचालन में पूरा सहयोग दे रहा है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा भारत की सहायता। जिस प्रकार भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ की सहायता की है, उसी प्रकार संयुक्त राष्ट्र संघ ने भी भारत की सहायता की है। संयुक्त राष्ट्र ने भारत के खाद्य और कृषि संगठन तथा भारत के मुख्य उद्योग की उन्नति में बड़ी मदद की है। शिक्षा के प्रसार में संयुक्त राष्ट्र संघ के विशेषज्ञों ने काफ़ी सहायता की है और देश के छात्रों के स्वास्थ्य वर्धन के लिए संयुक्त राष्ट्र की संस्थाओं द्वारा पौष्टिक खाद्य पदार्थों की भी आपूर्ति की गई है। औद्योगिक विकास और विज्ञान के विकास में भी संयुक्त राष्ट्र संघ से काफ़ी मदद मिली है। भारत की औद्योगिक प्रगति के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक से ऋण प्राप्त हुआ है। नई योजनाओं की सफलता के लिए प्रौद्योगिकी विशेषज्ञों की मदद भी प्राप्त हुई है। स्पष्ट है कि भारत का संयुक्त राष्ट्र संघ में विश्वास है। उसका यह भी विश्वास है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के कारण दुनिया के लोग मिलजुल कर कार्य कर रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्रवाई को सफल बनाने के लिए भारत ने महत्वपूर्ण सहयोग किया है। विश्व शांति में भारत का योगदान। भारत बुद्ध और गांधी का देश है। भारत सदा से ही विश्व शांति का पक्षधर रहा है। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जब भारत की वैदेशिक नीति बनी, तब उसका आधार भी विश्व शांति ही रखा गया। इतना ही नहीं, भारत का नया संविधान भी विश्व शांति का प्रेमी कहलाया। विश्व शांति के क्षेत्र में जितने ठोस कदम भारत ने उठाए हैं, उतने किसी भी देश ने नहीं उठाए हैं। विश्व शांति के संबंध में भारत द्वारा उठाए गए कुछ ठोस कदम इस प्रकार हैं। भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य के रूप में विश्व शांति के अनेक प्रयास किए। भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सबसे बड़ा समर्थक है। विश्व में विविध शक्ति गुटों का निर्माण विश्व शांति के लिए सबसे बड़ा खतरा है। यही कारण है कि भारत किसी भी गुट में सम्मिलित नहीं हुआ। विश्व शांति कायम रखने के लिए भारत ने पंचशील सिद्धांतों का प्रतिपादन किया। कोरिया और कांगो में संयुक्त राष्ट्र संघ की ओर से भारतीय सेना ने शांति और सुव्यवस्था की स्थापना में महत्वपूर्ण योगदान दिया। सन उन्नीस सौ बासठ में चीन ने भारत पर आक्रमण किया था। उस समय भारत ने डटकर मुकाबला किया। यदि संघर्ष चलता रहा तो द्वितीय विश्व यदि संघर्ष चलता तो तृतीय विश्व युद्ध भी हो सकता था, किंतु भारत ने विश्व शांति के उद्देश्य से लाया गया कोलंबो प्रस्ताव मान लिया था। विश्व शांति की स्थापना के उद्देश्य से भारत ने कश्मीर की समस्या को संयुक्त राष्ट्र संघ में भेज दिया। <clears throat> श्रीलंका में भारत ने अपनी शांति सेना भेजकर सच्ची मानवता का परिचय दिया। स्पष्ट है कि भारत विश्व शांति के लिए हमेशा योगदान करता आया है, बल्कि उसके लिए हमेशा से प्रयत्नशील भी है। भारत सभी देशों के साथ मधुर संबंध स्थापित कर विश्व में शांति की स्थापना करना चाहता है। गुटनिरपेक्षता में भारत का पूर्ण विश्वास है। हरारे और बेलग्रेड गुटनिरपेक्ष सम्मेलन में भी भारत का योगदान महत्वपूर्ण रहा। इसके बाद भी जितने प्रधानमंत्री बने, सभी ने गुटनिरपेक्ष आंदोलन के प्रति अपनी पूर्ण आस्था व्यक्त की है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने विश्व शांति की दृष्टि से जब जब भारत के सहयोग की अपेक्षा की है, तब तब भारत ने अपनी अपनी शांति प्रियता को सिद्ध कर दिखाया है।